नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएँगे aloo poori. ये gujarat का, स्पेशली सूरत का फेमस डिश है। ये खाने में चटपटा और बहुत टेस्टी है। थोड़ा हम पहले से प्रिपरेशन करके रखेंगे तो बहुत आसान होता है फिर बनाने में। चलो हम शुरू करते हैं। aloo poori बनाने के लिए सबसे पहले मैंने वटाना लिया है, एक कप लिया है और इसको अच्छा से धो के छः घंटे भिगोया हुआ है। अभी हम ये कुकर में डालते हैं। इसमें हम अभी हल्दी डालते हैं, वन बाई फोर टीस्पून हल्दी डालते हैं और थोड़ा सा नमक भी डालते हैं। नमक तो टेस्ट के हिसाब से डालना चाहिए। अभी हम इसमें पानी डालते हैं। पानी ज़्यादा पानी नहीं डालने का, जितना उसका लेवल में आए उतने तक रखने का। और कुकर बंद करके गैस में रख के पाँच छः विसिल तक आना चाहिए। उसके बाद हम दूसरे कुकर में तीन मीडियम साइज़ पोटैटो लिया है और थोड़ा पानी भी डाल दिया। अभी हल्दी और थोड़ा नमक डाल के उसको बंद करके तीन या चार विसिल आना चाहिए। पोटैटो और वटाना दोनों हम बॉईल होने के लिए रखा है। तब तक हम पूरी बनाने के लिए आटा गूंद लेते हैं। उसके लिए मैंने दो वाट की मेंदो लिया है। अभी आटा के बीच में थोड़ा होल डाल के उसके अंदर हम तेल डाल के देते हैं और थोड़ा नमक भी टेस्ट के हिसाब से डाल के अच्छा से एक बार मिक्स कर देना। उसके बाद हम उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के अच्छा से उसको गूंद लेते हैं। हमने आटा अच्छा से गूंद लिया है और ऊपर से थोड़ा तेल डाल के वापस एक बार उसमें पूरा लगा के फिर साइड पर सॉफ्ट होने के लिए रखते हैं। अभी हम ये ढक के आधा घंटे के लिए रख देते हैं। अभी हम चटनी बनाएंगे। ये कोकम है, इसका चटनी हम बनाते हैं। ये बहुत स्पेशल है aloo poori में। मैंने दस पंद्रह कोकम लिया है और ये भिगोने के लिए गर्म पानी यूज़ किया है। गर्म पानी में ये पंद्रह मिनट या आधा घंटा भिगो के फिर हम इसको पीस लेते हैं। ये तब तक ये ठंडा भी हो जाएगा।
आधा घंटे के बाद हम ये कोकम को ग्राइंड करके लेते हैं। एक छोटी सी जार में डाल दिया और थोड़ा सा पानी भी उसमें से ही डाल देना जिसमें हमने भिगोया, और उसमें jeera पाउडर टेस्ट के हिसाब से और लाल mirchi powder जितना तीखा आपको चाहिए उसके हिसाब से, और थोड़ा नमक भी टेस्ट के हिसाब से डाल के फिर ढक्कन से बंद करके हम पीस के ले लेते हैं। एकदम स्मूथ पेस्ट होना चाहिए। हमने जो गूंद के रखा था वो आटा को एक बार और अच्छा से ऐसे मसल के फिर चार भाग कर लेना है। अभी हम उसमें से एक एक पीस लेके रोटी बना देते हैं। थोड़ा बड़ा वाला बनाने का, शेप थोड़ा अच्छा नहीं आएगा तो भी चलेगा, क्योंकि बाद में हम उसको कोई भी राउंड शेप का बर्तन से कटिंग करके इक्वल साइज़ का पूरी बनाने वाला है। ऐसे हम सब बेल के तैयार कर लेते हैं। पूरी फ्राई करने के लिए पैन में तेल रखा है, वो गर्म हो गया। अभी एक एक करके पूरी डाल के हम फ्राई करके लेते हैं। aloo poori का जब पूरी फ्राई करता है ना, उसमें ज़रूरी नहीं है वो फूल के आना चाहिए। नहीं फूलेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, फूलेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाहर जो दुकान से aloo poori हमको मिलता है ना, उसका कलर, वो पूरी का कलर हमेशा वाइट ही रहता है। इसलिए हम भी जो पूरी को फ्राई करते हैं तब लो फ्लेम में डाल के फ्राई करने का। पूरी का कच्चापन निकल जाए तब तक उसको उलट पलट कर ज़रा फ्राई कर देना। ऐसे हम सारे पूरियाँ तैयार कर लेते हैं। हमारा सब पूरियाँ फ्राई हो गया। अभी मैं इसको एक पेपर नैपकिन में रखी हूँ ताकि उसमें जो एक्स्ट्रा oil है वो निकल जाए। अभी हम ये साइड पर रख के आगे का सब्जी का वो तैयारी कर लेते हैं। हमारा सब्जी बनाने के लिए जो मसाला चाहिए वो सब मैं एक प्लेट में लेके रखी हूँ। क्रश किया हुआ ginger garlic, थोड़ा हींग लिया है, दो कटी हुई Green mirchi, एक टीस्पून jeera, haldi powder, mirchi powder, धनिया पाउडर, garam masala और नमक। पैन में तेल गरम हो गया तो एक स्पून jeera हम डाल देते हैं। कटी हुई Green mirchi डाल देते हैं।
उसके बाद क्रश किया हुआ ginger garlic डाल दिया और उसका कच्चापन निकल जाए तब तक उसको थोड़ा चलाना है। अभी अदरक लहसुन का अच्छा खुशबू आ रहा है, उसका वो कच्चापन निकल गया। अभी हम इसमें जो हमने हींग लेके रखा है वो डाल देते हैं वन बाई फोर स्पून जितना। फिर अच्छा से वो भी मिक्स कर देता है। अभी haldi powder वो भी थोड़ा मिक्स कर देना। ये सब काम हम लो फ्लेम में ही करना। अभी धनिया पाउडर, mirchi powder, गरम मसाला ये सब डाल के अच्छा से एक बार मिक्स करके फिर उसमें जो बॉईल करके रखा हुआ वटाना और आलू और डाल के मिक्स करना है। आलू का हमने छिलका निकाल के रेडी करके रखा है। अब ये वटाना डाल दिया, उसको भी मिक्स करना है। और उसमें बॉईल करके क्यूब्स बनाया हुआ पोटैटो भी डाल दिया। अभी हम इसमें थोड़ा नमक भी डाल दिया। पहले बहुत कम नमक डाले थे बॉईल करने के टाइम पर। अभी थोड़ा पानी भी डाल के अच्छा से एक बार और मिक्स करके ढक के पाँच मिनट के लिए रखते हैं ताकि ये मसाला सब में अच्छा से मिल जाए। पाँच मिनट के बाद हमारा सब्जी रेडी हो गया, सब अच्छा से मिक्स हो गया है, मसाला भी बराबर लग गया। अभी थोड़ा धनिया भी ऊपर से डाल दिया। इसमें पानी ज़्यादा होना नहीं चाहिए, जितना अभी हम पूरी के ऊपर डालते हैं तो बस वो रहना चाहिए, ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी बस इतना ही होना चाहिए उसमें। अभी हम ये साइड पर रख देते हैं। अभी ग्रीन चटनी बनाने के लिए थोड़ा धनिया लिया है, तीन चार पुदीने का पत्ता लिया है, दो Green mirchi लिया है और एक छोटा टुकड़ा नींबू लिया है। उसमें तीन चार ड्रॉप्स ही हम लेते हैं उसमें से। अब ये सब अच्छे से मिक्स करके ग्राइंड करके लेना है, एकदम स्मूथ पेस्ट। अभी हम फाइनल स्टेज में हो गया। पहले एक प्लेट में पूरी को ऐसे अरेंज कर देते हैं। उसके बाद ये कोकम की चटनी, फिर ग्रीन चटनी और जो सब्जी हमने बनाया वो, और दूसरा ये सेव ऊपर से डालने के लिए ये ओनियन को ऐसे सर्कल में काटा हुआ है। सबसे पहले हम जो सब्जी बनाया वो थोड़ा सा एक एक पूरी के ऊपर इसे डाल देते हैं। हाफ टी स्पून जितना डालेगा तो भी चलेगा। ऐसे ही सब पूरी में इसे थोड़ा थोड़ा करके डालना है।
अभी हम सब पूरी के ऊपर थोड़ा थोड़ा जो ग्रीन चटनी लिया है वो डाल देना है। वो आपको जितना तीखा चाहिए उसके हिसाब से वो डाल सकते हैं। छोटे बच्चों को तो थोड़ा सा ही डालना, उसके हिसाब से सब में डालना है। अभी जो कोकम का चटनी हमने बनाया वो फिर थोड़ा थोड़ा सबके ऊपर डालना है। फिर जो कटिंग किया हुआ ओनियन एक एक के ऊपर ऐसे रखना है। वो भी आपको जितना पसंद है उसके हिसाब से एक या दो जितना चाहिए वो रख सकता है। उसके बाद ऊपर से सेव भी डालना, वो भी आपके पसंद के हिसाब से। ये सेव जो तीखा वाला चाहिए तो वो ले सकता है, या दूसरा नमकीन वाला है तो वो आपका पसंद के हिसाब से जो सेव है वो लेके कर सकता है ऐसे। अभी ऊपर से थोड़ा धनिया भी डाल के डेकोरेट करना है। हमारा aloo poori खाने के लिए एकदम रेडी हो गया। आप ये ज़रूर घर पर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ गया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए। अगले रेसिपी के साथ जल्दी ही मिलते हैं। Thank you.